Hello friends, welcome back. तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर 62, जिसमें हम public service के बा-, बारे में बात करेंगे। तो public service का मतलब हमें पता ही है कि यहाँ पर कुछ ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं, फिर कुछ सेंट्रल सर्विस होती है और स्टेट सर्विस होती है। इनके रिगार्डिंग कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी आपको देखने को मिलेंगे। पार्ट 14 में आर्टिकल 308 से लेके 3014 तक यहाँ पर ये सर्विसेज को कवर किया गया है। तो यहाँ पर बताया गया कि ये जो सर्विसेज हैं ये तीन तरीके की होती हैं, all India service, central service and state service. तो ऑल इंडिया सर्विस का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो लोग, अ, जो एम्प्लॉय होते हैं वो सेंटर और स्टेट government दोनों के अंडर में काम करते हैं। ठीक है, मेनली ये जो ऑल इंडिया सर्विस के एम्प्लॉय होते हैं इनका रिक्रूटमेंट करती है central government, ट्रेनिंग भी देती है central government, लेकिन ये अल्टीमेटली जाके काम करते हैं किसी न किसी स्टेट government के काम में। तो जैसे हमें पता है कि तीन तरीके की ऑल इंडिया सर्विस हमारे यहाँ है, I S, I P S and I F S. ध्यान रखिएगा ये फॉरेन सर्विस है, फॉरेन सर्विस नहीं है, क्योंकि फॉरेन सर्विस ये सेंट्रल सर्विस है, ये स्टेट government के अंडर में काम नहीं करते हैं। फॉरेन डिपार्टमेंट ही जो है वो central government का है। ठीक है, तो ये तीन तरीके के ये जो डिपार्टमेंट्स होते हैं या सर्विस जो है ये ऑल इंडिया सर्विसेज कही जाती है। इनका रिक्रूटमेंट या सर्विस का या फिर ट्रेनिंग का जो काम होता है ये central government करती है और फाइनली ये स्टेट government के अंडर में काम करते हैं। इनकी जो सैलरीज होती हैं, इनकी जो पेंशन होते हैं, ये स्टेट government के द्वारा दिए जाते हैं। ओके, अब इनके कंट्रोल की अगर बात करें तो आप यहाँ पर आप देखेंगे कि ज्वाइंट कंट्रोल होता है सेंट्रल और स्टेट government के द्वारा। तो इमीडिएट कंट्रोल जो होगा वो स्टेट government के अंडर में होता है, लेकिन अल्टीमेट कंट्रोल जो होता है वो central government के अंडर में होता है। कोई पेनल्टी इम्पोज करनी हो या फिर कोई डिसिप्लिनरी एक्शन लेना हो तो ये सारे एक्शन केवल और केवल central government ही ले सकती है। ठीक है, तो अब ये जो सिविल सर्विस या फिर ऑल इंडिया सर्विस जो था, ये ऑल इंडिया सर्विस को स्टार्ट करने के लिए सबसे बड़ा एक आप कहें श्रेय जो जाता है, ये हमारे जो होम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये उनको जाता है। ये सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी इसमें सबसे बड़े ये इसके फेवर करने वाले थे कि इंडिया में ऑल इंडिया सर्विसेज होनी चाहिए। ठीक है, तो ये है I S, I P S and I F S. इसके बाद बात करते हैं सेंट्रल सर्विस। सेंट्रल सर्विस में यहाँ पर भी इनको रिक्रूट करने का काम, इनके सर्विस, इनकी ट्रेनिंग का काम यहाँ पर सारा का सारा central government करती है। और इस साथ ही साथ ये केवल central government के अंडर में ही काम करते हैं, ये किसी स्टेट government के अंडर में काम नहीं करते हैं। जैसे एक I F S होता है, इंडियन फॉरेन सर्विस, ये एक सेंट्रल सर्विस है, ये ऑल इंडिया सर्विस नहीं होता है क्योंकि central government के अंडर में ही काम करते हैं, क्योंकि फॉरेन डिपार्टमेंट है और फॉरेन डिपार्टमेंट ये government ऑफ इंडिया का डोमेन होता है। ठीक है, अब ये आईएफएस जो है ये काफ़ी फेमस है। अगर हम एक, एक तरीके से अगर हम रैंकिंग की बात करें, पे स्केल की बात करें, तो आप देखिएगा कि आईएएस के बाद आईएफएस का नंबर आता है, यानी कि फॉरेन सर्विस का नंबर आता है, उसके बाद आई आईपीएस का नंबर आता है। ठीक है, it come next to the IAS in ranking and its pay scale is higher than IPS. ठीक है, तो ये भी काफ़ी डिजिग्नेटेड और काफ़ी रेपुटेड आपको सर्विस होती है। इसके बाद बात करते हैं हम स्टेट सर्विस की। तो ये स्टेट government के अंडर में जो सर्विस आती है हम उसको स्टेट सर्विस कर, कहते हैं। तो उनके रिक्रूटमेंट का काम, उनके ट्रेनिंग का काम, सारा काम यहाँ पर स्टेट government करती है और फाइनली ये स्टेट government के अंडर में ही काम भी करते हैं। ठीक है, तो अब एक एक्ट बनाया गया, ऑल इंडिया सर्विसेज एक्ट 1951। देखिए इसमें प्रोविज़न क्या है कि मान लीजिए किसी स्टेट में 100 सीट है आईएएस का वैकेंट, यानी कि आईएएस ऑफिसर यहाँ पर अपॉइंट होने वाले हैं 100। तो अब ये आईएएस 100 सीट यहाँ दो तरीके से फुल की जाएगी। एक तो UPSC जो एग्ज़ाम लेती है आईएएस का उसके द्वारा, और एक होगा जो उस स्टेट government के अंदर जो एम्प्लॉय होंगे उनका प्रमोशन होगा, वो प्रमोश करके प्रमोशन के द्वारा आईएएस बनेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए जो स्टेट government के एम्प्लॉय जिनका प्रमोशन होके वो आईएएस में तब्दील होंगे वो मैक्सिमम 33% हो सकते हैं, और ये बाकी के जो आएंगे 33% यानी 33 को छोड़ के और जितने यहाँ पर बचे, यानी कि यहाँ पर और कितने बचे 67 यही बचे। तो ये जो 67 होंगे ये UPSC के द्वारा रिक्रूट करके आएंगे। ठीक है, तो ये आईएएस इस जैसे आईएएस हुआ उसी तरीके से आईपीएस में भी होगा, उसी तरीके से आईएफएस यानी कि जो आपका आईपीएस हो गया, इसी तरीके से जो फॉरेन फॉरेस्ट सर्विस हो गई आईपी आईएफएस, ये इसमें भी होगा। ठीक है, तो आप देखेंगे ये जो 33% है ना ये मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा स्टेट government के एम्प्लॉय प्रमोट होके ऑल इंडिया सर्विस में नहीं जाएंगे हर साल। ठीक है, यानी जितना वैकेंसी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बात की गई की जा रही है। ठीक है, तो अब ये जो 33% एम्प्लॉय स्टेट government के प्रमोट होके ऑल इंडिया सर्विस में पहुँचेंगे, ये कैसे पहुँचेंगे? कोई ना कोई एक कमेटी होगी, तो वो जो कमेटी होती है वो रिकमेंड करती है कि इतने लोग ये ये लोग जो हैं इनको आप प्रमोट करके आईएएस या आईएफएस या फिर जो आईपीएस होता है ऑल इंडिया सर्विस के कैडर में रख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो कमेटी होती है इस कमेटी के चेयरमैन कौन होते हैं? इस कमेटी के चेयरमैन या तो UPSC के मेंबर होंगे या फिर UPSC के चेयरमैन ही इसके चेयरमैन होते हैं, और यही कमेटी रिकमेंड करती है कि ये ये लोग ऑल इंडिया सर्विस में इनको प्रमोट किया जाना चाहिए, मैक्सिमम 33% यानी कि 1/3।
रिक्रूटमेंट एंड सर्विस कंडीशन, इसकी अगर बात करें तो अपने अपने डोमेन में ये लोग अपना अपना काम करते हैं। जैसे कि government ऑफ इंडिया की बात करें और जो स्टेट government है इनकी हम बात करें तो government of India all India service हो गई। इसके साथ साथ जो इनकी सेंट्रल सर्विस होती है यहाँ पर सारा काम government ऑफ इंडिया करती है। उसके बाद जो स्टेट सर्विस होते हैं यहाँ पर इनको रिक्रूट करने का काम और सर्विस कंडीशन को सारा डिसाइड करने का काम यहाँ पर स्टेट government करती है। ठीक है, अब क्या होता है कि ये जो सर्विसेज होती हैं अब अपने अपने डोमेन में government ऑफ इंडिया कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाती हैं अपने एम्प्लॉय पे, उसी तरीके से स्टेट government भी अपने एम्प्लॉय पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाती हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हो तक, हो सकते हैं किस मामले में, जैसे कि अगर इंडिया के इंटीग्रिटी का मामला हो, honesty, efficiency, discipline, impartiality, okay, secrecy, ये आपको न्यूट्रलिटी, इन सब चीज़ों से रिलेटेड अगर कोई मैटर होता है तो यहाँ पर जो government होती है वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है। जैसा कि आपने आर्टिकल 33 भी पढ़ा होगा, आर्टिकल 33 फंडामेंटल राइट है, इसमें भी क्या करती है government ऑफ इंडिया जो सीक्रेट सर्विसेज होती हैं, जो डिफेंस सर्विसेज होती हैं, पुलिस सर्विसेज होती हैं, उनके फंडामेंटल राइट पर रिस्ट्रिक्शन लगाती है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी तो government ऑफ इंडिया अपने जो ऑल इंडिया सर्विसेज हैं या फिर सेंट्रल सर्विसेज है उसके अंडर में करती है, उसी तरीके से स्टेट government अपने डोमेन के अंडर में जो सर्विसेज आती है वहाँ पर ये करती है। ठीक है, टेन्योर की बात करें तो अगेन यहाँ पर government ऑफ इंडिया की सर्विस और यहाँ पर स्टेट government की सर्विस। ठीक है, तो अभी क्या होता है government ऑफ इंडिया के केस में प्रेसिडेंट और यहाँ पर गवर्नर, स्टेट के केस में गवर्नर, यहाँ पर जो government ऑफ इंडिया के अंडर जो एम्प्लॉय होते हैं वो तब तक रहेंगे जब तक प्रेसिडेंट की इच्छा होगी, during the pleasure of president. उसी तरीके से स्टेट government के अंडर में भी जो एम्प्लॉय होते हैं वो किसके अंडर में होते हैं, during the pleasure of governor of the state. ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कभी भी हटा दिया जाएगा। अब हमको ये पता है ना कि यहाँ पर रिटायरमेंट की कुछ एज होती है, सिक्सटी ईयर्स या सिक्सटी टू ईयर्स कहीं कहीं पर उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये तो एक मैक्सिमम टाइम होता है ना कि वहाँ तक ये काम साठ साल तक काम कर सकते हैं, सिक्सटी टू ईयर्स तक काम कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले भी हटाया जा सकता है। government ऑफ इंडिया केस में ये पावर होता है प्रेसिडेंट के पास और स्टेट के केस में ये पावर होता है गवर्नर के पास। लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है कि इनको जब चाहे तभी हटा दिया जाएगा। ठीक है, इनके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन भी है, और रिस्ट्रिक्शन क्या है, ये रिस्ट्रिक्शन आपको आर्टिकल थ्री वन वन में बताया गया है, 311 में बताया गया है। तो इसमें बताया गया है कि जो डॉक्ट्रिन ऑफ प्लीजर है, यानी कि प्रेसिडेंट और गवर्नर का, इस पे दो रिस्ट्रिक्शंस हैं। वो रिस्ट्रिक्शन क्या है, इसमें ये कहा गया कि पहला कि ये जो सिविल सर्वेंट होते हैं इनको वो अथॉरिटी ही हटा सकती है जो इनको अपॉइंट की हो, या तो वो हो या उससे एबव की अथॉरिटी हो। यानी कि जिस इनका अपॉइंटमेंट जिस अथॉरिटी ने किया है उस अथॉरिटी से नीचे क्या कोई ऑफिसर या अथॉरिटी इनको नहीं हटा सकती। ठीक है, ये एक रिस्ट्रिक्शन है। दूसरा रिस्ट्रिक्शन ये है कि अगर इनको डिसमिस ही करना हो, इनको हटाना ही हो, या फिर पेनल्टी, ये पेनल्टी के तौर पर इनके रैंक को रिड्यूस करना हो, तो ये जो इन पर जो चार्जेस लगे होंगे, ठीक है, जो भी कन्विक्शन इन पर लगा होगा, उन कन्विक्शन को इन्हें बताना होगा, इनको इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि आप पर कौन-कौन से चार्जेस लगे हुए हैं, और इनको reasonable opportunity of being heard, और इनको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देना होगा ताकि अपनी बातों को अपनी सफाई के रूप में कुछ कह सके। तो ये रीजनेबल अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या हुआ? तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने in reasonable opportunity of being heard, यानी कि ये रीजनेबल अपॉर्चुनिटी क्या हुई अपने आप को वहाँ पे रखने की, अपनी बातों को कहने की, यहाँ पर सिविल सर्वेंट ने, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने तीन चीज़ें बताई हैं। पहला चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ये जो सिविल सर्वेंट है इन पर जो चार्ज लगे होते हैं, ठीक है, इनके अगेंस्ट जो भी चार्जेस या एलिगेशंस लगे हुए हैं, सबसे पहले तो आप इनको इन्फॉर्म करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन सी चार्जेस लगी हुई हैं। ठीक है, इसके बाद जो भी विटनेस इनके अगेंस्ट में प्रोड्यूस किए गए हैं उन विटनेस को ये खुद क्रॉस एग्जामिन कर सके, उन विटनेस को ये खुद चेक कर सके, ताकि ये अपने डिफेंस के लिए भी ये कुछ अपने विटनेस जुटा पाए। साथ ही साथ अब यहाँ पर जो इंक्वायरी कमेटी बनी, बनी होगी इन जो चार्जेस को देखने के लिए, इन चार्जेस को इंक्वायरी करने के लिए, अब ये जो इंक्वायरी कमेटी जो रिपोर्ट देगी, ये इंक्वायरी कमेटी का रिपोर्ट भी इनके सामने रखा जाएगा, यानी कि इनको दिया जाएगा जो सिविल सर्वेंट होंगे। और ये जो सिविल सर्वेंट होंगे ये उन इंक्वायरी के रिपोर्ट को भी चेक कर सकते हैं, उनको एग्जामिन कर सकते हैं और अपनी बातों को उनके सामने रख सकते हैं। ठीक है, तो तीन तरीके की यहाँ पर बातें सुप्रीम कोर्ट ने बताई कि reasonable opportunity of being heard का मतलब ये सारी चीज़ें हैं, यानी कि पूरी यहाँ पर आज़ादी मिलनी चाहिए, अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि एक सिविल सर्वेंट अपने आप को डिफेंड कर पाए। ठीक, अब ऑल इंडिया सर्विस के केस में एक और आर्टिकल आता है जो राज्यसभा से रिलेटेड है, आर्टिकल 312, 312 आर्टिकल। अब यहाँ पर राज्यसभा के पास ये पावर होता है कि वो स्पेशल मेजोरिटी से अगर किसी ऑल इंडिया सर्विस को क्रिएट करना हो तो राज्यसभा इस रिजोल्यूशन को स्पेशल मेजोरिटी से पास कर दे, उसके बाद आगे इसको लोकसभा पास करेगी तो यहाँ पर ऑल इंडिया सर्विस को क्रिएट किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, ऐसा पावर सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के पास है, लोकसभा के पास नहीं। यानी कि ऑल इंडिया सर्विस को क्रिएट करने का जो इनिशिएटिव होगा वो सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा लेगी, लोकसभा के पास ये पावर नहीं है इनिशिएटिव ले, लेने का। ठीक है, ये आर्टिकल आता है वन, सॉरी, थ्री वन टू में। ठीक है, इसके अलावा जो ऑल इंडिया सर्विस होती हैं या फिर सेंट्रल सर्विसेज होती हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हमें पता है ऑल इंडिया सर्विस एक्ट 1951 बना हुआ है। इसी और इसी तरीके की सर्विस होती है, आईएएस हो गया, आई ए पी, I P S हो गया, आई एफ एस हो गया, ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं। ठीक है, आप देखेंगे कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के द्वारा यहाँ पर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की भी व्यवस्था की गई है कि यहाँ पर पार्लियामेंट चाहे तो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस को भी क्रिएट कर सकती है, लेकिन फिलहाल ऐसा कोई लॉ क्रिएट नहीं किया गया है। इसलिए स्टेट government जो है वो अपने डोमेस्टिक लॉ बनाती है अपने यहाँ जो जुडिशियल सर्विस है उनको अपॉइंट करने के लिए। लेकिन ध्यान रखिएगा कि अगर कोई ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस बनाई जाती है तो यहाँ से जो लोग जज चुन के जाएंगे उनका डिजिग्नेशन क्या होगा? उनका डिजिग्नेशन डिस्ट्रिक्ट जज से, डिस्ट्रिक्ट जज या डिस्ट्रिक्ट जज से ऊपर का होगा। डिस्ट्रिक्ट जज से नीचे जो जज होते हैं वहाँ पर इनको अपॉइंट नहीं किया जाएगा, या तो डिस्ट्रिक्ट जज या फिर डिस्ट्रिक्ट जज से ऊपर के जो पोस्ट होंगे वहाँ पर ही इनका अपॉइंटमेंट होगा। ठीक है, तो खैर फिलहाल ऐसा कोई अभी लॉ बना नहीं है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी हमारी सर्विस रिलेटेड, जिसमें all India service, central service और स्टेट सर्विस है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you, best of luck.